Good day to all of you. पिछली कक्षा में आपने इन्सर्ट मेनू के बारे में सीखा और अभ्यास किया। आइए अब पिछली क्लास का रिवीजन कर लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि डेट और टाइम को अपने पेज पर इंसर्ट करने के लिए आप कौन से सब मेनू का उपयोग करेंगे? डेट और टाइम को इंसर्ट करने के लिए आप फील्ड ऑप्शन का उपयोग करेंगे। हेडर और फुटर का उपयोग क्यों करते हैं? हेडर से आप अपने पेज में टाइटल को ऐड कर सकते हैं, फुटर से आप अपने पेज में नंबर इंसर्ट कर सकते हैं। हाइपरलिंक के द्वारा आप कितनी फाइल्स को अपने पेज पर इंसर्ट कर सकते हैं। हाइपरलिंक से आप कितनी भी फाइल को इंसर्ट कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं हाइपरलिंक की फाइल को कैसे ओपन करते हैं? हाइपरलिंक की फाइल को ओपन करने के लिए आप लेफ्ट हैंड की एक फिंगर से कंट्रोल के बटन को दबाकर रखेंगे और राइट हैंड की एक फिंगर से आप माउस अथवा टच पैड के लेफ्ट बटन को दो सेकंड के लिए दबाकर छोड़ देंगे तो आपकी फाइल ओपन हो जाएगी। क्या आप बता सकते हैं कि स्टैंडर्ड टूलबार क्या होता है? स्टैंडर्ड टूलबार एक शॉर्टकट तरीका होता है जिसकी मदद से आप अपने कार्यों को और भी आसान कर सकते हैं। अब आप सभी कंप्यूटर को ऑन करें और बताए गए तरीके से राइटर की फाइल को ओपन करें। अगर फाइल को ओपन करने में कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि कमांड के द्वारा हम राइटर के फाइल को कैसे ओपन करते हैं। इसके लिए आपको अपने कीबोर्ड में विंडो बटन को ढूंढना होता है और उसे अपने लेफ्ट हैंड की एक फिंगर से दबा के रखना होगा। जैसे ही आप उसे विंडो दबा के रखेंगे उसके बाद आर के बटन को दबाएं, एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर आपको अगर ब्लैंक दिख रहा है तो ठीक है, अगर नहीं तो उसको बैक स्पेस से डिलीट करके जो भी लिखा हुआ है उसके अंदर आप एस राइटर को टाइप करें और फिर ओके के बटन पे क्लिक करें या एंटर बटन का प्रयोग करें, जिससे कि आपका राइटर का फाइल डायरेक्टली ओपन हो जाएगा।
क्या आपने राइटर की फाइल को ओपन कर लिया है या नहीं? अगर नहीं तो दोबारा से वीडियो को देखकर सीखें। आइए जानते हैं आज की क्लास में आप क्या सीखेंगे। आज की क्लास में आप फॉर्मेट मेनू के कुछ ऑप्शन के बारे में सीखेंगे, जो कि वह इस प्रकार से हैं। डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटिंग क्या होता है, कैरेक्टर सब मेनू के कुछ ऑप्शन जैसे कि font name, font effect, hyperlink के बारे में सीखेंगे।
अब आप दिए गए पैराग्राफ को देखकर टाइप करें। क्या आप सभी ने पैराग्राफ को टाइप कर लिया है? अगर नहीं तो जल्दी से टाइप करें। आइए अब कैरेक्टर सब मेनू के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं कैरेक्टर सब मेनू का उपयोग क्यों करते हैं? पिछली क्लास में आप सभी ने टेक्स्ट पैराग्राफ की फॉर्मेटिंग करने के लिए फॉर्मेटिंग टूलबार का उपयोग किया था। कैरेक्टर सब मेनू एक ऐसा ऑप्शन है जिसकी मदद से आप फॉर्मेटिंग के सभी ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब वीडियो की मदद से कैरेक्टर सब मेनू के बारे में सीखते हैं। आइए सबसे पहले फॉन्ट के बारे में सीखते हैं। फॉन्ट ऑप्शन से आप अपने टेक्स्ट या पैराग्राफ की हैंड राइटिंग अथवा उसके टेक्स्ट की स्टाइल को बदल सकते हैं। टेक्स्ट या पैराग्राफ के साइज को बदल सकते हैं। बोल्ड, इटैलिक और अंडरलाइन कर सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर इन ऑप्शन का उपयोग करना सीखें। अब आइए सीखते हैं कि फॉन्ट स्टाइल का उपयोग कैसे करते हैं या फॉन्ट स्टाइल क्या होता है। फॉन्ट स्टाइल से आप अपने टेक्स्ट के राइटिंग को चेंज कर सकते हैं या जो पैराग्राफ टाइप किए हैं उसके राइटिंग को चेंज कर सकते हैं। कोई भी फॉर्मेटिंग करने से पहले आप सभी को सेलेक्ट करना होता है अपने पैराग्राफ या लाइन को। जैसे कि आप सभी जानते हैं, सेलेक्ट करने के अलग-अलग प्रकार के विधि बताए जा चुके हैं। आप अपने इस पैराग्राफ को या लाइन को जैसे वीडियो में दिखाया जा रहा है सेलेक्ट करें, जिसे आपको उसके फॉन्ट का साइज या फॉन्ट का स्टाइल चेंज करना है। उसके बाद फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पे पॉइंटर को लेकर आए, क्लिक करें, फिर कैरेक्टर पे क्लिक करें, एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर आपको फॉन्ट लिखे हुए टैब या ऑप्शन को सेलेक्ट करना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद फॉन्ट लिखे हुए ऑप्शन के नीचे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पे बहुत सी अलग-अलग प्रकार की राइटिंग के स्टाइल हैं। इनमें से जो भी आपको अच्छा लगे इसे ड्रैग करके नीचे की तरफ लेकर आएं और देखें कि कितने सारे अवेलेबल हैं, या इसे ऊपर की तरफ ऐसे ड्रैग करें। ड्रैग करने के लिए आप अपने माउस या टच पैड के लेफ्ट बटन को दबा के रखेंगे, जिससे कि ये ड्रैग होगा, और जो भी आपको अच्छा लगे उस ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें या उस राइटिंग के स्टाइल को सेलेक्ट कर लें और फिर ओके के बटन पर क्लिक कर दें। तो इस तरह से आपके सेलेक्ट किए हुए पैराग्राफ या लाइन का राइटिंग स्टाइल चेंज हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर दोबारा से आपको चेंज करना है तो आप फिर वैसे ही चेंज कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि बोल्ड इटैलिक ऑप्शन का उपयोग कैसे करते हैं। सबसे पहले आप, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, अपने लाइन को सेलेक्ट करें जिसे आपको बोल्ड इटैलिक करना है। उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं। उसके बाद कैरेक्टर पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप अपने पॉइंटर को टाइप फेस के नीचे, जहाँ पे कि अलग-अलग ऑप्शन दिए गए हैं, regular, italic, bold, bold italic, यह आपके टाइप फेस हैं। जो भी आपको इसमें से अच्छा लगे, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, बोल्ड इटैलिक हमने सेलेक्ट किया, फिर ओके पे क्लिक कर दिया, तो वह अब आपके सेलेक्ट किए हुए लाइन पे बोल्ड इटैलिक अप्लाई हो जाएगा। तो इस तरह से आप बोल्ड इटैलिक का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि फॉन्ट साइज का उपयोग कैसे करते हैं। फॉन्ट साइज से आप जैसे कि जानते हैं अपने टेक्स्ट के साइज को बढ़ा सकते हैं या कम कर सकते हैं। तो आप सभी अपने पैराग्राफ या लाइन को सेलेक्ट करें, उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद कैरेक्टर लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें। उसके बाद फॉन्ट के अंदर साइज लिखे हुए ऑप्शन पर अपने पॉइंटर को लेके आएंगे और यहाँ से इसे ड्रैग करके ऊपर की तरफ ले जाएंगे तो आपके राइटिंग या टेक्स्ट का साइज कम हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर बढ़ते हुए क्रम में ड्रैग करके नीचे की तरफ लेके आते हैं और सेलेक्ट करके ओके करेंगे तो आपके राइटिंग का साइज बढ़ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप फॉन्ट के साइज को बढ़ा सकते हैं या कम कर सकते हैं। आइए अब फॉन्ट इफेक्ट के बारे में सीखते हैं। फॉन्ट इफेक्ट भी कैरेक्टर सब मेनू का भाग है। फॉन्ट इफेक्ट में भी बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, जैसे कि font colour, effects, relief, outline, shadow, blinking, overlining, underline इत्यादि। क्या आप बता सकते हैं फॉन्ट कलर से क्या होता है? फॉन्ट कलर से आप अपने टेक्स्ट या पैराग्राफ के कलर को बदल सकते हैं। अब आप एक लाइन को सेलेक्ट करें और फॉन्ट कलर को बदलें। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
आइए अब सीखते हैं कि फॉन्ट कलर का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि फॉन्ट कलर से आपके टेक्स्ट का कलर चेंज होता है, तो आपको अपने पैराग्राफ या लाइन को सेलेक्ट करना होगा जिसके फॉन्ट के कलर को आप चेंज करना चाहते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आप सभी फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पे जाएंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप सभी कैरेक्टर लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, फिर फॉन्ट इफेक्ट्स के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद फॉन्ट कलर लिखे हुए ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद इस पॉइंटर को नीचे लेकर आएंगे यहाँ पे और फिर इसे ड्रॉप डाउन के द्वारा नीचे करेंगे, ड्रैग करके या ऊपर करेंगे, जो भी आपको कलर अच्छा लगे उसे सेलेक्ट कर लेंगे और फिर ओके कर देंगे या ओके बटन पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि आपके फॉन्ट का कलर चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने फॉन्ट के कलर को चेंज कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि इफेक्ट्स क्या होता है? इफेक्ट्स एक ऐसा ऑप्शन है जिसके द्वारा आप लिखे हुए पैराग्राफ अथवा टेक्स्ट को capital letter, small letter, small capital का उपयोग करके बदल सकते हैं। अब आप एक एक करके वीडियो की मदद से इन सभी ऑप्शन का उपयोग करना सीखें। आइए अब सीखते हैं कि इफेक्ट्स ऑप्शन का उपयोग कैसे करते हैं या इफेक्ट से क्या-क्या चेंजेस कर सकते हैं। इसके लिए आप सभी को अपने लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट करना होगा। आप अपने लाइन या पैराग्राफ को कैसे भी सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, सेलेक्ट करने के अलग-अलग विधि को बताया जा चुका है। उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएंगे, क्लिक करेंगे, फिर कैरेक्टर लिखे हुए ऑप्शन पर ले जाएंगे, क्लिक करेंगे, एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर आपको फॉन्ट इफेक्ट्स वाला टैब आपका सेलेक्ट मिलेगा। उसके बाद आपको इफेक्ट्स लिखे हुए ऑप्शन पे जाना है और यहाँ से जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर अलग-अलग प्रकार के इफेक्ट्स के ऑप्शन है, जैसे कैपिटल्स। कैपिटल करेंगे तो आपके अल्फाबेट के जो वर्ड हैं या पैराग्राफ के वर्ड हैं वह सारे कैपिटल लेटर में आएंगे। दूसरा है लोअर केस, लोअर केस में करेंगे तो थोड़ा स्मॉल में आएगा। उसके बाद टाइटल में करेंगे तो हर एक वर्ड का पहला वर्ड कैपिटल में होगा। फिर आप स्मॉल कैपिटल करेंगे तो इस तरह का आएगा। तो इसमें से जो भी आपको अच्छा लगे उसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद जैसे मान लीजिए हमें कैपिटल करना है तो हमने कैपिटल को सेलेक्ट कर लिया और फिर ओके कर दिया। तो अब आपका जो पैराग्राफ है जिसे आपने सेलेक्ट किया हुआ है, उसके सारे वर्ड या टेक्स्ट कैपिटल लेटर में हो जाएंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आपको इसे ठीक करना है तो आप इसे फिर से फॉर्मेट में जाके इफेक्ट्स के अंदर विथआउट लिखे हुए ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे तो यह कैपिटल लेटर हट जाएगा। तो इस तरह से आप इफेक्ट्स के ऑप्शन का उपयोग करते हैं। अब आप आउटलाइन, शैडो, ब्लिंकिंग के बारे में सीखेंगे। क्या आप बता सकते हैं राइटर में आउटलाइन का उपयोग क्यों करते हैं या आउटलाइन क्या होता है? राइटर में आउटलाइन के उपयोग से आप सिर्फ टेक्स्ट के आउटलाइन को देख सकते हैं, इसके अंदर कोई भी सॉलिड कलर फिल होके नहीं आता है। आइए आप वीडियो को देखें और समझें आउटलाइन से क्या होता है। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि आउटलाइन के ऑप्शन का उपयोग कैसे करते हैं। आउटलाइन के ऑप्शन का उपयोग करने के लिए आप सभी अपने पैराग्राफ या लाइन को सेलेक्ट करें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं, यहाँ पर क्लिक करें। उसके बाद कैरेक्टर लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक करें। उसके बाद अपने पॉइंटर को, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आउटलाइन लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे ही आउटलाइन लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, टिक का निशान होगा, यानी कि सही का निशान बन जाएगा, जिससे कि यह आउटलाइन अप्लाई होगा। उसके बाद ओके कर देंगे तो आपके पैराग्राफ पे आउटलाइन अप्लाई हो जाएगा। आउटलाइन का मतलब होता है जो आपने पैराग्राफ टाइप किए हैं उनके जो एक एक वर्ड हैं उनके बाहर के लाइन दिखने लगेगा, जैसे कि आप वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर इसे ठीक करना है तो आप इसे सेलेक्ट करें, कैरेक्टर पे जाएं, उसके बाद आउटलाइन के ऑप्शन पर क्लिक कर दें, जिससे कि यह टिक का निशान हट जाएगा और फिर ओके पर क्लिक कर दें। तो इस तरह से आप आउटलाइन के ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं शैडो क्या होती है? शैडो से आपकी टेक्स्ट की शैडो आ जाएगी। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि शैडो ऑप्शन का उपयोग कैसे करते हैं।
आप सभी अपने लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आए। यहाँ पे क्लिक करें। अब आप कैरेक्टर लिखे हुए ऑप्शन पे जाएँ और क्लिक कर दें, जिससे कि एक बॉक्स ओपन होगा। अब इस बॉक्स के अंदर शैडो लिखे हुए ऑप्शन पे अपने पॉइंटर को लेकर आएँ, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। और यहाँ पे अपने टच पैड या माउस के लेफ्ट बटन को क्लिक कर दें, जिससे कि टिक का निशान होगा या सही का निशान हो जाएगा। और फिर ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दें, जिससे कि शैडो आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप शैडो को अपने पैराग्राफ पे ला सकते हैं। अगर इसे हटाना है तो आप फिर से अपने पैराग्राफ या लाइन को सेलेक्ट करें, फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर जाएं, यहाँ पर क्लिक करें, फिर कैरेक्टर लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक करें। उसके बाद फिर से अपने पॉइंटर को शैडो लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं, यहाँ पे क्लिक करें, जिससे कि आपका टिक है या जो सही का निशान है हट जाएगा। उसके बाद ओके पर क्लिक कर दें। तो इस तरह से आप शैडो को हटा सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं ब्लिंकिंग क्या होता है और इसका उपयोग क्यों करते हैं? ब्लिंकिंग का उपयोग आप अपने टेक्स्ट को ब्लिंक करने के लिए करते हैं। जब आप इसका उपयोग करेंगे तो आपकी टेक्स्ट बार-बार आने और जाने लगेगी। आइए अब वीडियो को देखकर ब्लिंकिंग का उपयोग करना सीखते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि ब्लिंकिंग का उपयोग कैसे करते हैं। सबसे पहले आप सभी अपने टेक्स्ट, लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट करें। जैसे कि आपको बताया गया बताया गया है कि सेलेक्ट करने के अलग-अलग प्रकार के तरीके होते हैं। तो आप अब इस लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। सेलेक्ट करने के बाद आप सभी अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए मेनू बार के ऑप्शन पर लेकर आएं, फिर कैरेक्टर लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक करें।
उसके बाद अपने पॉइंटर को ब्लिंकिंग लिखे हुए ऑप्शन पे क्लिक करें, फिर यहाँ पे ओके कर दें, जिससे कि आपका यह पैराग्राफ जो आपने टाइप किया है और जिसे सेलेक्ट किया है वह ब्लिंक कर होने लगेगा। तो इस तरह से आप ब्लिंकिंग का उपयोग कर सकते हैं। अगर इसे आपको ठीक करना है या ब्लिंकिंग को हटाना है तो आपको फिर से अपने पॉइंटर को मेनू बार के फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पे लेके आना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप इस पैराग्राफ को सेलेक्ट नहीं करके करेंगे, नहीं हटाएंगे, तो देखिए क्या होता है। यह पैराग्राफ सेलेक्ट नहीं है तो हम फॉर्मेट पे गए, कैरेक्टर पे क्लिक किया, उसके बाद इस बॉक्स के अंदर ब्लिंकिंग लिखे हुए बॉक्स पे पॉइंटर को लेके आएंगे और फिर यहाँ पे क्लिक कर देंगे, तो यह सही का निशान जो है हट जाएगा, जिससे आपको यह लगेगा कि आपने तो ब्लिंकिंग को हटा दिया है, और फिर ओके कर देंगे। तो इस तरह से आप ब्लिंकिंग को हटाएंगे तो यह ब्लिंकिंग नहीं हटेगा। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने इस पैराग्राफ को सेलेक्ट करना होगा। सेलेक्ट करने के बाद अपने पॉइंटर को फिर से फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पे लेकर आएंगे। उसके बाद कैरेक्टर लिखे हुए ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, फिर ब्लिंकिंग लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि अब यह ब्लिंकिंग होना बंद हो जाएगा। उसके बाद ओके पे क्लिक कर देंगे तो अब देखिए यह ब्लिंकिंग होना बंद हो गया। तो इस तरह से आप ब्लिंकिंग के ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। हिडन का उपयोग क्यों करते हैं? हिडन से आप अपने टेक्स्ट या पैराग्राफ को छिपा सकते हैं और वापस लाने के लिए आप फिर से इस ऑप्शन पर दोबारा से क्लिक कर दें। शो करने के लिए आप सभी अंडू का उपयोग करें।
आइए अब वीडियो को देखकर इसका उपयोग करना सीखते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि हिडन ऑप्शन का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, हिडन ऑप्शन से आप अपने पैराग्राफ, लाइन या टेक्स्ट को हाइड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट करना होगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर जाना है, यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद कैरेक्टर लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक करना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब इस बॉक्स के अंदर आपको हिडन लिखे हुए ऑप्शन पे अपने पॉइंटर को ले जाना है और यहाँ पे क्लिक कर देना है, जिससे कि आपका पैराग्राफ या लाइन जो भी आपने सेलेक्ट किया है वह हाइड हो जाएगा। उसके बाद ओके पे क्लिक कर देंगे तो अब यह हाइड हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप इसे लाना चाहते हैं तो आप फॉर्मेट के ऑप्शन पे जाएंगे, कैरेक्टर पे क्लिक करेंगे, उसके बाद फॉन्ट इफेक्ट्स के अंदर हिडन लिखे हुए ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से भी नहीं आएगा ये। इसके लिए आपको अंडू कमांड का उपयोग करना होगा। जैसे कि आप सभी जानते हैं अंडू का कमांड होता है कंट्रोल प्लस जेड। तो कंट्रोल प्लस जेड को प्रेस करेंगे तो यह आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप हिडन ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब ओवरलाइन और अंडरलाइन के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं ओवरलाइनिंग से क्या होता है? ओवरलाइनिंग से आप अपने टेक्स्ट या पैराग्राफ के ऊपर लाइन ला सकते हैं। ओवरलाइन कई प्रकार की होती हैं और जब आप ओवरलाइन को सेलेक्ट कर लेंगे तो यहाँ पर ओवरलाइन कलर का ऑप्शन दिखाई देने लगेगा। आप यहाँ से ओवरलाइन के कलर को भी बदल सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि ओवरलाइन या ओवरलाइनिंग कलर से क्या होता है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, कोई भी फॉर्मेटिंग करने से पहले आपको अपने पैराग्राफ लाइन को सेलेक्ट करना होता है। तो आप सभी अपने पैराग्राफ या लाइन को सेलेक्ट करें।
उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आए, यहाँ पर क्लिक करें। उसके बाद इस बॉक्स के अंदर कैरेक्टर लिखे हुए ऑप्शन पे पॉइंटर को ले जाएँ और फिर से क्लिक कर दें, जिससे कि यह बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब इस बॉक्स के अंदर आपको ओवरलाइनिंग लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक करना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे एक और बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर अलग-अलग प्रकार के ऑप्शन दिए गए हैं जो कि ओवरलाइनिंग के लिए है। ओवरलाइनिंग से आपके हर एक जो भी पैराग्राफ आपने टाइप किया है उसके लाइन के ऊपर एक लाइन आ जाएगा। यहाँ से उसके अलग-अलग प्रकार को सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। एक एक करके चेक कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है कि कौन सा ओवरलाइनिंग आपको अच्छा लग रहा है, उसको सेलेक्ट करें और ओके कर दें। अब देखिए आपके पैराग्राफ के हर एक लाइन पर ओवरलाइनिंग आ गया, मतलब एक ऊपर उसके लाइन आ गया। अगर इस दोबारा से फिर से फॉर्मेट पे लेकर आए, कैरेक्टर पे क्लिक कर दें, उसके बाद से अपने पॉइंटर को ओवरलाइन कलर पे लेकर आए। जो आपने अपने लाइन या पैराग्राफ के लाइन के ऊपर जो लाइन दिया है उसके कलर को चेंज करना है तो इस ऑप्शन पे क्लिक करें। उसके बाद इस बॉक्स के अंदर इसे ड्रैग करके आप कलर को देख सकते हैं और उनको उनमें से किसी एक कलर को चूज कर सकते हैं या सेलेक्ट कर सकते हैं और फिर ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, तो जिससे कि आपने जो लाइन दिया है उसके कलर चेंज हो जाएंगे या उसका कलर चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से आप ओवरलाइन या ओवरलाइनिंग कलर का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब स्ट्राइक थ्रू के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं स्ट्राइक थ्रू का उपयोग क्यों करते हैं? स्ट्राइक थ्रू से आप अपने टेक्स्ट या लाइन के बीच में लाइन ला सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर स्ट्राइक थ्रू का उपयोग करना सीखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि स्ट्राइक थ्रू का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, कोई भी फॉर्मेटिंग करने से पहले आपको अपने पैराग्राफ लाइन को सेलेक्ट करना होता है। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को मेनू बार के फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आए, यहाँ पर क्लिक करें। उसके बाद कैरेक्टर लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें, जिससे कि एक बॉक्स ओपन हो जाएगा।
अब यहाँ पर आप फॉन्ट इफेक्ट्स के अंदर अपने पॉइंटर को स्ट्राइक थ्रू वाले ऑप्शन पे लेकर आएँ, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसमें आप इनमें से कोई भी ऑप्शन को चूज करें, जैसे सिंगल, तो आपके पैराग्राफ या टेक्स्ट के लाइन के बीच में लाइन आ जाएगा। अगर आप डबल ले रहे हैं तो दो लाइन आ जाएंगी। अगर बोल्ड ले रहे हैं तो दो लाइन के बाद वह बोल्ड में हो जाएगा। तो इनमें से जो भी आपको अच्छा लगे उसे सेलेक्ट करें और फिर ओके कर दें, जिससे कि आपके पैराग्राफ के लाइन के बीच में ऐसे लाइन आ जाएगा। तो इस तरह से आप स्ट्राइक थ्रू का उपयोग कर सकते हैं। अगर इसे आपको हटाना है तो दोबारा से फॉर्मेट पे जाना होगा, कैरेक्टर पर क्लिक करना होगा, उसके बाद फॉन्ट इफेक्ट्स के अंदर स्ट्राइक थ्रू के ऑप्शन के यहाँ पे क्लिक करना है और उसके बाद विथआउट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और फिर ओके कर देना है, जिससे कि अब यह हट जाएगा। तो इस तरह से आप स्ट्राइक थ्रू का उपयोग कर सकते हैं।
आइए अब अंडरलाइन करना सीखें। क्या आप बता सकते हैं अंडरलाइन का उपयोग क्यों करते हैं? जैसे कि आप जानते हैं, अंडरलाइन से आप अपने टेक्स्ट या पैराग्राफ के नीचे लाइन ला सकते हैं। अगर आप किसी पैराग्राफ के नीचे लाइन हाईलाइट करना चाहते हैं तो आप अंडरलाइन का उपयोग करेंगे। यहाँ पर कई प्रकार की लाइन के ऑप्शन उपलब्ध हैं और आप लाइन का कलर भी बदल सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर अंडरलाइन करना सीखते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं अंडरलाइन या अंडरलाइन कलर का उपयोग कैसे करते हैं। आप सभी अपने लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट करें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पे लेकर आएं, फिर कैरेक्टर लिखे हुए ऑप्शन पे क्लिक करें। उसके बाद अपने पॉइंटर को अंडरलाइनिंग लिखे हुए ऑप्शन पे लेकर आएं, यहाँ पे क्लिक करें, जिससे कि अंडरलाइनिंग के ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। इनमें से आप एक एक करके चेक कर सकते हैं। अंडरलाइनिंग से आपके लाइन जो आपने टाइप किया है उसके नीचे लाइन आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरह से आप एक एक करके चेक कर सकते हैं। इनमें से जो भी आपको अच्छा लगे सेलेक्ट करें और ओके पे क्लिक कर दें।
अगर आपको इस लाइन के कलर चेंज करना है तो आप अपने पैराग्राफ या लाइन को सेलेक्ट करें। उसके बाद फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पे जाएं, क्लिक करें, कैरेक्टर लिखे हुए ऑप्शन पे क्लिक करें और फिर अंडरलाइनिंग को सेलेक्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद अंडरलाइन कलर वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करें और इस बॉक्स के अंदर से आपको जो भी कलर अच्छा लगे उसे सेलेक्ट कर लें और फिर ओके कर दें। तो अब इस तरह से देखिए आपके हर एक लाइन के नीचे जो आपने लाइन दिया है उसका कलर चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से आप अंडरलाइनिंग और अंडरलाइन कलर ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन बैकग्राउंड कलर का आता है। क्या आप बता सकते हैं बैकग्राउंड कलर से क्या होता है? बैकग्राउंड कलर से आप टेक्स्ट पैराग्राफ के नीचे कलर को ला सकते हैं। अब वीडियो को देखकर बैकग्राउंड कलर करना सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि बैकग्राउंड कलर का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप अपने पॉइंटर को मेनू बार के फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं, फिर यहाँ पे क्लिक करें। उसके बाद कैरेक्टर लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक करें, फिर आप अपने पॉइंटर को बैकग्राउंड लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक करें यहाँ पे। उसके बाद यहाँ से कोई भी एक कलर जो आपको अच्छा लगे उसे सेलेक्ट कर सकते हैं और फिर आप ओके बटन पर क्लिक कर दें, जिससे कि आपके पैराग्राफ का बैकग्राउंड कलर चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने पैराग्राफ के कलर को चेंज कर सकते हैं। आइए अब डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटिंग के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटिंग से क्या होता है? डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटिंग एक ऐसा ऑप्शन होता है जिसके द्वारा आप किसी भी लाइन या पैराग्राफ पर की गई फॉर्मेटिंग को हटा सकते हैं या उसे हटाकर पहले जैसा कर सकते हैं। उदाहरण के लिए मान लीजिए आपने अपने पैराग्राफ पर अंडरलाइन और फॉन्ट कलर की फॉर्मेटिंग की है, उसे आप पहला पहले जैसे करना चाहते हैं तो आप डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटिंग का उपयोग करके उन सभी चेंजेस को हटा सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटिंग का उपयोग कैसे करते हैं।
आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटिंग से क्या होता है। डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटिंग एक ऐसा ऑप्शन है जिसके उपयोग से आप अपने लाइन या पैराग्राफ की की हुई फॉर्मेटिंग को एक ही बार में नॉर्मल व्यू के जैसा कर सकते हैं, जैसे कि आप सभी जानते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पे लेकर आएँ, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे क्लिक करें, उसके बाद इस बॉक्स के अंदर आपको डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटिंग लिखे हुए ऑप्शन पे अपने पॉइंटर को ले जाना है और क्लिक कर देना है। इसके लिए आप shortcut command control plus M का भी उपयोग कर सकते हैं। अब देखिए कि यह आपका जो लाइन या पैराग्राफ है जिसे हमने टाइप किया है वह नॉर्मल व्यू में आ गया। जितनी भी आपने फॉर्मेटिंग की थी वह सारी फॉर्मेटिंग एक बार में ही हट जाती है, तो इसलिए आप डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटिंग का उपयोग करते हैं। क्योंकि आज की कक्षा यहीं पर समाप्त होती है, आप सभी अपने राइटर की फाइल को क्लोज करें और अपने सिस्टम को प्रॉपरली शट डाउन करें। आज की कक्षा में आपने फॉर्मेट मेनू के कुछ ऑप्शन जैसे कि डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटिंग क्या होता है यह सीखा, कैरेक्टर सब मेनू क्या होता है और इसके ऑप्शन का उपयोग क्यों करते हैं इसके बारे में सीखा।